हलो प्रेंट्स आज हम बनाएंगे बिना लस्टी और दही के गड़ी जो की हमने कच्ची आमी डालके बनाई है अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेर और कमेंट ज़रू कीजिए और हमारे चैनल को सुस्क्राइब करना नाम हुए इसको बनाने के लि कि इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है कि अब इसमें थोड़ा सा पानी और डालेंगे ज्यादा पानी डालना है कि मिजे नहीं करता हुआ है कि अब ज़्यादा पानी डालना है पानी की कॉंटिती थोड़ी सी ज्यादा रखनी है इसमें हमें तुकि यह सिर्फ बेसन और पानी से बनेगा दही और लस्सी का यूज नहीं होगा इसमें ने एक कड़ाई में तेल ले लिया है जो कि गरम हो चुका तेल अब इसमें हमें हिंग डालेंगे जीरा डालेंगे अब हम जो एक हमने को डालेंगे लाल मिर्च पाउडर आदी चमच आदी चमच सिखाम पुरा सा दनिया यह बेसन को और पानी को अच्छा से मिक्स करा था थोड़ा ज्यादा लिक्विट बनाया था उसको इसमें आड़ करेंगे हमने इसमें थोड़ा सा पानी और आड़ कर लेंगे अब इसको लगातार ऐसे चलाते रहना है हमारी जो ग्यास की फ्लेम है वो फुल पे है इसमें जब उबाला जाएगा उसके बाद हम ग्यास की जो फ्लेम है वो लोग कर देंगे अब हमें उबालाने तक ऐसी पकाना है हमें इसको लगातार चलाते रहना है इसमें उबाला जाएगा जब तक उबालनी आता इसमें हमें लगातार इसको चलाना है इसमें उबालाना स्टार्ट हो चुका है थोड़ी तेर बाद हम इसमें चलाना बंद कर देंगे पक्वे देंगे इसको यह देखिए इसमें अच्छे से उबाला चुका है अब हम गैस का फ्रेम लोग कर देंगे और लोग करने के बाद हम इसे 15-20 मिनिट तक पकने देंगे इसमें उबाला चुका है अब हम इसमें करेंगे नमक एड़ वो आप अपने टेस्ट के अनुसार नमक एड़ करना है इसमें मिक्स कर देंगे और इसको पकने के लिए छोड़ देंगे 15-20 मिनिट यह देखिए हमारी कड़ी तयार हो चुकी है अब हम इसे कड़का लगा के सर्प कर लिए ते लिए देखिए हमारी कड़ी तयार हो चुकी है थैंक्स पूर वोचिंग जाए